Bird Box Barcelona पिछले ही हफ़्ते रिलीज़ हुई है netflix पर और ये कहना गलत नहीं होगा, जिस इंटरेस्टिंग यूनिवर्स में ओरिजिनल Bird Box सेट थी, वो हमें फिर से देखने को मिला and I was pretty excited about it original Bird Box की स्टोरी एक्सट्रीमली ग्रिपिंग थ्रिलिंग और एक इमोशनल राइड थी और मैंने सोचा क्यों ना बार्सिलोना वर्जन के रिलीज़ पर इन दोनों को कंपेयर किया जाए कि कौन सी मुझे बेटर लगी। और आप सभी के लिए इस वीडियो में एक गिव अवे भी है। तो बने रहे मेरे साथ इस गिव अवे की इन्फॉर्मेशन के लिए। With that I welcome you all to my channel FLOC for love of cinema. And I want to thank all the new subscribers जो पिछली वीडियो से इस चैनल के साथ जुड़े हैं। आप लोगों का इस चैनल के साथ जुड़ने में मेरा विश्वास और स्ट्रांग हुआ है कि जो भी मैं कंटेंट आपके लिए ला रहा हूँ, वो आपको पसंद आ रहा है। और अगर आप एक न्यू व्यूअर हैं तो thanks for clicking this video. मेरा ये चैनल कुछ ही महीने पुराना है और मुझे आपके सपोर्ट की हद से ज़्यादा ज़रूरत है। तो क्यों ना हम इस वीडियो पर एक टारगेट रखते हैं। अगर इस वीडियो में आप 100 लाइक्स एंड कमेंट्स का टारगेट पूरा करते हैं including helping this channel reach 200 subscribers. Currently ये चैनल इस सब्सक्राइबर काउंट पर है। तो मैं एक व्यूअर जिसने कमेंट और सब्सक्राइब दोनों किया होगा, उसे आपकी ही पसंद की एक मूवी टिकट गिव अवे करूँगा। इस गिव अवे का रिज़ल्ट एकदम फेयर होगा, जिसकी डिटेल्स मैं वीडियो के एंड में आपको बता दूँगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आपको इस चैनल पर मूवीज़ और टीवी शोज़, इंडियन और वेस्टर्न दोनों के episode breakdowns, character breakdowns, movies and TV series की रिकमेंडेशंस भी मिलेंगी। तो अगर आपको टीवी शोज़ और उनके कैरेक्टर्स की एनालिसिस पसंद है तो do me a kindness and subscribe this channel. 2018 में netflix पर आई एक post apocalyptic वर्ल्ड में सेट एक ऐसे थ्रिलर से इंट्रोड्यूस करवाया जिसका नाम है Bird Box. Bird Box की दुनिया ऐसी है जहाँ पर घूमना तो छोड़ो, सिंपली आँख खोलकर देख भी नहीं सकते। और अगर घर में कैद हो तो खिड़की दरवाजे बंद होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बाहर की एक छोटी सी झलक भी आपको मरवा सकती है। ऐसा कौन सा क्रीचर है जो दिखता भी नहीं है पर फिर भी लोगों को सुसाइड करने पर मजबूर कर देता है। Don't worry, मैं इस वीडियो में ओरिजिनल Bird Box और इसके प्रीक्वल Bird Box Barcelona जो रिसेंटली रिलीज हुआ है, इसकी स्टोरी और कॉन्सेप्ट, मॉन्स्टर की अपीयरेंस, ओरिजिन्स और इनकी पावर्स को लेकर हर चीज कवर करूँगा। और एक दो ऐसे ही post apocalyptic एडेप्टेशंस के बारे में बात करेंगे जिनका यूनिवर्स और मॉन्टाज ऑलमोस्ट Bird Box जैसा ही है। For example the quiet place and the last of us, लेकिन वो एंड में। तो 2018 में Bird Box लोगों को इतनी पसंद आई कि स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म netflix पर पहले ही वीक में 45 मिलियन यूजर्स ने इसे स्ट्रीम किया और हिस्टोरिक रिकॉर्ड बनाया with so many users streaming it. उस टाइम जब मैंने ये मूवी देखी तो I knew मुझे इस पर वीडियो तो बनानी बनती है, बट उस टाइम मेरा चैनल नहीं था तो सोचा जब भी होगा Bird Box पर एक वीडियो तो पक्का बनाऊँगा। And now I have got that chance क्योंकि Bird Box का spin off Barcelona version recently release हुआ है netflix पर, सेम उसी यूनिवर्स में जिसमें Sandra Bullock की ओरिजिनल Bird Box सेट थी। कोई इसे Bird Box का सीक्वल बोल रहा है और कोई प्रीक्वल, बट ये प्रीक्वल है जो थोड़ी ही देर में मैं बता दूँगा क्यों। So let's begin with our video. तो पहले बात कर लेते हैं Bird Box के कंसेप्ट और स्टोरी लाइन की।
पहली Bird Box में मेकर्स ने हमें अंधेरे में रखा कि ये मॉन्स्टर्स आए कहाँ से हैं और दिखते कैसे हैं। ये अभी भी मिस्ट्री ही है। बस इतना पता है जो भी इन मॉन्स्टर्स को देखता है, उस पर और उसके माइंड पर एक गहरा असर पड़ता है। मॉन्स्टर उनके फियर्स और डार्क सीक्रेट्स को यूज़ करके उन्हें कंट्रोल करता है और कुछ ऐसा दिखाता है जिससे उनकी आँखों की आयरसिस डिफॉर्म हो जाते हैं, लगभग बी हाइव के डिज़ाइन जैसे, और वो कुछ ही सेकेंड्स में सुसाइड कर लेते हैं। और Bird Box Barcelona में सोचा था कि इस मिस्ट्री पर और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, बट ऑडियंसेस के लिए अभी भी ये मिस्ट्री अनफोल्ड नहीं हुई है। ओरिजिनल Bird Box और बार्सिलोना की स्टोरी ऑलमोस्ट सिमिलर है। ओरिजिनल Bird Box की स्टोरी दो टाइम पीरियड्स में डिस्ट्रीब्यूटेड है। फ़र्स्ट टाइम पीरियड है डायरेक्ट आउटब्रेक के बाद का, यानी मैलरी के सर्वाइवल का। मैलरी को Sandra Bullock ने प्ले किया है। और सेकेंड टाइम पीरियड है इस आउटब्रेक के पाँच साल बाद का, जब मैलरी खुद को अपने बच्चों के साथ एक रिवर के रास्ते एक सेंचुरी में सेफली पहुंचाना चाहती है, जो इन मॉन्स्टर के इफ़ेक्ट से सेफ़ है। बेसिकली वो सेंचुरी एक ग्रीन कैनोपी से कवर्ड है और बहुत सारे बर्ड्स से भरी पड़ी है, जहाँ और सर्वाइवर्स भी हैं। Hence the name bird box. और Bird Box Barcelona की स्टोरी भी दो टाइम पीरियड्स में बटी है। बार्सिलोना की स्टोरी का मेन लीड है सेबेस्टियन नाम का एक कैरेक्टर, जो अपनी बेटी के साथ इस आउटब्रेक को सर्वाइव कर रहा है। इसमें भी फ़र्स्ट टाइम पीरियड आउटब्रेक के डायरेक्ट बाद का है, जिसमें सेबेस्टियन अपनी फैमिली को एक सेफ़ जगह पहुंचाना चाहता है। और सेकंड टाइम पीरियड है आउटब्रेक के नौ महीने के बाद का, जिसमें सेबेस्टियन इन मॉन्स्टर की माइंड गेम से लड़ रहा है और खुद की आइडेंटिटी क्राइसिस में है। सिंस बार्सिलोना के इवेंट्स ओरिजिनल वाली से पहले के हैं, तभी ये प्रीक्वल कंसिडर होती है। Bird Box Barcelona और इसके सेबेस्टियन को समझने के लिए हमें पहली ओरिजिनल Bird Box का आइडिया होना ज़रूरी है। तो पहले वो जान लेते हैं। तो ओरिजिनल मूवी में आउटब्रेक के पहले ही दिन मॉन्स्टर्स की प्रेजेंस में सभी यहाँ वहाँ भाग रहे थे सर्वाइवल को। तभी कुछ लोगों का ग्रुप एक घर में सेफ़ हेवन ढूंढते हैं और इसी घर में एक दिन ओलिम्पिया, जो बहुत ही स्वीट और एक्स्ट्रा ट्रस्टिंग है, जो किसी का दुख नहीं देख पाती, वो एक स्ट्रेंजर गैरी, जिसको Tom Hollander ने प्ले किया है, इसको घर में एंट्री दे देती है। घर के बाकी मेंबर्स इस डिसीज़न से अगेंस्ट होते हैं, बट गैरी एक मेंटल इंस्टीट्यूट की कन्विंसिंग सी स्टोरी सुना के उन्हें उन्हें घर में रहने को मना लेता है। और कुछ ही देर बाद ये रिवील होता है कि गैरी उन लोगों में से है जो मॉन्स्टर्स को देख के सर्वाइव कर सकते हैं और इस सिस्टम से इम्यून है, बट एक कंडीशन पर। ये गैरी एक तरीके से एक कल्ट का पार्ट है जो बार्सिलोना में भी ऐसे लोग हैं जो मॉन्स्टर्स की गेज से इम्यून हैं और ऑब्सेस्ड हैं दूसरों को मॉन्स्टर्स को दिखाने में, और जो नहीं देखता उनकी ज़बरदस्ती आँखें खुलवाते फिरते रहते हैं, क्योंकि वो सबको बिलीव कराना चाहते हैं उन मॉन्स्टर्स को देखो, क्योंकि वो नज़ारा बहुत ही सुंदर है और आप इस ब्यूटीफुल साइट को देखना डिजर्व करते हैं। बट इन रियलिटी जो भी उन्हें देखता है वो सुसाइड कर लेता है। अगर मैं अपना अगर मैं अपना ओपिनियन दूँ तो मुझे लगता है कि ये मॉन्स्टर्स आउटर स्पेस या दूर किसी गैलेक्सी से ट्रेवल करके अर्थ पर आए हैं, अर्थ को इन्वेड करने के लिए। किस मोटिव से फ़िलहाल ये तो बताया नहीं है। और अगर रियल लाइफ में भी हम किसी एलियन को देख लें तो हमारे लिए भी वो नज़ारा सुंदर ही होगा। आपको क्या लगता है ये मॉन्स्टर कहाँ से आए हो सकते हैं या क्या है? कमेंट्स में शेयर करें अपने थॉट्स। तो इन मॉन्स्टर की गेज से वही इम्यून है जो मेंटली अनस्टेबल है या डिस्टर्ब्ड है।
और बार्सिलोना वर्जन में ये मेंशन किया है, इम्यूनिटी तब भी आ सकती है अगर किसी ने अपनी लाइफ में ज़्यादा दुख दर्द देखा हो या कोई ट्रेजिक इंसिडेंट से गुजरा है। तो गैरी एक मेंटल इंस्टीट्यूट से भागकर आया होता है और फिर गैरी अपना असली रंग दिखाता है और घर के सभी विंडोज़ कर्टन्स खोल देता है ताकि घर के मेंबर्स उन एंटिटीज को देख पाए। तभी ओलिम्पिया और मैलरी जो प्रेग्नेंट है, वो लेबर में जाकर अपने अपने बेबी डिलीवर करते हैं, जिस टाइम ओलिम्पिया बाहर का नज़ारा देख लेती है और खुद को मार लेती है। बट मरने से पहले उसमें इतनी रेजिस्टेंस होती है कि वो मॉन्स्टर की पावर को झेल ले, जिस वजह से वो अपना बेबी मैलरी को दे देती है, वो भी मैलरी के बार बार कन्विंस करने पर। अदरवाइज़ वो भी अपने बेबी को अपने साथ ही ले जाती। तभी मैलरी के पास दो किड्स हैं, एक लड़का और एक लड़की, जिसमें से लड़का मैलरी का बेटा है और लड़की ओलिम्पिया की बेटी, और वो डिसाइड करती है इन दोनों को एक साथ रेस करने को। ओरिजिनल Bird Box में मैलरी के कैरेक्टर को इतना स्ट्रॉन्ग और इमोशनलेस बताया है कि मैलरी का बचपन बाकी सबसे यूजुअली डिफरेंट था और उसका फादर बहुत ही स्ट्रिक्ट और केयरलेस था, जिस वजह से वो भी रियल लाइफ में किसी से कनेक्ट नहीं हो पाती थी और ना ही होना चाहती थी, इवन अपने बच्चों से भी नहीं। इसीलिए उसने अपने बेटे को बॉय का नाम दिया और बेटी को गर्ल का। बट जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है, वो भी अपने बच्चों को अपने जैसा बनाना चाहता कि वो इस फक्ड अप मॉन्स्टर वर्ल्ड में सर्वाइव कर पाए। ग्रोन अप्स के लिए ये सर्वाइव करना तो फिर आसान है, बट किड्स के लिए मुश्किल है। इसीलिए वो अपने बच्चों को भी अफेक्शन या होप नहीं देती, ताकि वो इस अफेक्शनलेस वर्ल्ड में स्ट्रांगली रेज हो पाए और उन्हें भी अपने जैसा कोल्ड हार्टेड बनाना चाहती थी। क्योंकि रियलिटी तो ये है कि प्यार तो इस दुनिया में रहा नहीं, हर कोई अपने सर्वाइवर के लिए सेल्फिश है, तो वो अपने बच्चों को भी झूठी होप क्यों दे। बट रिवर के रैपिड्स क्रॉस करने के बाद जब उससे उसके दोनों किड्स बिछड़ जाते हैं, तब Sandra Bullock की acting, oh my god, it's just fabulous. मैं इस सीन से इतना कनेक्ट हो गया कि मुझे लगने लगा कि मैं भी उसी यूनिवर्स का पार्ट हूँ। इसकी परफॉर्मेंस इस सीन में इतनी स्ट्रांग थी। और इस मोमेंट में she opens herself और अपने किड्स को बिछड़ जाने पर अपने पास बुलाती है और मॉन्स्टर से अर्ज करती है कि please don't take my children, जिसके बाद हमें फील होता है कि उसमें कुछ चेंज आया और उनसे कनेक्ट करना शुरू हुई और अपने बच्चों को नाम दे देती है, अपने बेटे को टॉम जो उसका इस सर्वाइवल में पार्टनर था और बेटी को ओलिम्पिया का, उसकी असली माँ के नाम पर। और एंडिंग में मूवी से एक मीनिंगफुल रिजल्ट निकल के आता है, लव एंड होप का। प्यार तो वो अपने बच्चों से पहले भी करती थी और उनके लिए सेक्रीफाइसेस भी उसने बहुत किए, बस अपने बच्चों को दिखाना नहीं चाहती थी और इसीलिए उनसे हार्शली बिहेव करती थी, जिस वजह से वो बच्चे भी उससे डरते थे। अगर मैं इसे डिटेल में डिस्कस करने लगा तो हम ऑफ टॉपिक हो जाएंगे और वीडियो बहुत ही लंबी। बट अगर आप चाहते हो कि मैं ओरिजिनल Bird Box जिसमें मल्टीपल लेयर्स हैं और अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स प्लॉट है उसको डिटेल में ब्रेक डाउन करूँ तो कमेंट्स में बताएं, मैं आपके लिए वो वीडियो ले आऊंगा। और Bird Box Barcelona में कैरेक्टर्स के साथ इमोशनल कनेक्शन और उनकी पर्सनल डिटेल्स सब मिसिंग था, जो मुझे बहुत ही डिसअपॉइंटिंग लगा। तो चलो अब बार्सिलोना पर बात कर लेते हैं।
तो Bird Box Barcelona सेबेस्टियन की स्टोरी को फॉलो करती है जो मॉन्स्टर की गेज से इम्यून है और उसी कल्ट का मेंबर है जो फोर्सफुली सर्वाइवर्स की आंखें खोलते हैं। जैसे मैंने पहले बताया था, ये इम्यूनिटी इसे इसलिए मिलती है क्योंकि इसने कुछ ट्रेजिक देखा होता है। इसने अपनी आंखों से पहले अपनी वाइफ को मरते हुए देखा आउटब्रेक वाले दिन और कुछ देर बाद अपनी बेटी को मॉन्स्टर्स द्वारा सुसाइड करते हुए। और इस मूवी की ओपनिंग सीन में हम ये देखते हैं सेबेस्टियन और इसकी बेटी एक बस स्टैंड में एक सर्वाइविंग ग्रुप को बाहर ले आता है और सबको मॉन्स्टर की गेस के थ्रू सुसाइडल बना देता है। तो सेबेस्टियन एग्जैक्टली गैरी जैसा है। आई मीन मॉन्स्टर्स ने इसको इस हद तक करप्ट कर दिया है कि उसे लगता है कि अगर ये बाकी लोगों को भी मॉन्स्टर्स को देखने में मजबूर करेगा तो मरने वालों को एक तरह की मुक्ति मिलेगी। स्टार्टिंग में ऐसा बिलीव करवाने की कोशिश की है कि इसकी बेटी जिंदा है, बट कहीं ना कहीं हिंट हो जाता है कि इसकी बेटी इसकी इमेजिनेशन की फिगमेंट है, जो सेबेस्टियन को लगता था अगर ये बचे हुए लोगों को मॉन्स्टर्स को दिखा दे तो इसकी बेटी वापस उसके पास आ सकती है। तो moving on, first bird box में जैसे मैलरी रिवर के रास्ते में एक सेफ हेवन में पहुंचना चाहती है, उसी तरह बार्सिलोना में भी सोफिया नाम की एक लड़की को सेफ कैसल में पहुंचाना चाहते हैं, जहां उसकी मदर हो सकती है। वो कैसल बार्सिलोना की सिटी के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर है, जिसमें इन्वॉल्व है गोंडोला राइड। ये पार्ट मुझे इस मूवी में एकदम पॉइंटलेस लगा, क्योंकि जिस ग्रुप में सोफिया है उन मेंबर्स को कंफर्म भी नहीं था जिस ट्रिप पर वो जा रहे हैं वो वर्थ भी है या नहीं। मीनिंग सोफिया की मदर उस कैसल में है भी या नहीं, और अपनी लाइफ को रिस्क में डाल रहे हैं सिर्फ सोफिया को मदर से मिलवाने को। मीनिंग इन मेंबर्स की कोई बैकग्राउंड हिस्ट्री या डिटेल्स मूवी में इस्टेब्लिश नहीं की, विच वॉज रियली रिडिकुलस। और बार्सिलोना में रिलेशनशिप्स और कैरेक्टर डेवलप करने में ज़्यादा फोकस नहीं किया है, सिर्फ उसी कल्ट पर फोकस्ड है जिसका सिंबल कुछ इस तरह का है, जो सेबेस्टियन जैसे लोगों को रिक्रूट करते फिरते हैं ताकि बार बार वो सर्वाइवर्स को ढूंढकर फोर्सफुली उनकी आंखें खुलवाकर उन मॉन्स्टर्स को सौंपना चाहते हैं मोक्ष के नाम का हवाला देकर। और दोनों मूवीज के एंड को अगर प्रैक्टिकली ऑब्जर्व करें तो ज़्यादा प्रैक्टिकल मुझे ओरिजिनल वाली लगी, क्योंकि फर्स्ट Bird Box में मैलरी को रिवर के रैपिड्स के थ्रू एक डेंजरस ट्रिप से गुजरना है और वो अपने दोनों किड से कन्वर्स करती है कि आगे जेन्युइनली डेंजर है और बिना देखे वो रैपिड्स क्रॉस नहीं कर सकते। ये सीन इतना इंटेंस है कि एक्चुअल डेंजर उन्हें दोनों तरफ से है, रैपिड्स भी और मॉन्स्टर्स भी। और ये समझाया है कि वो छोटे बच्चे हैं और मॉन्स्टर्स उन्हें भी अपनी पावर से कंफ्यूज कर सकते हैं और रैपिड्स का डेंजर अलग है। Bird Box Barcelona में भी कुछ ऐसा करने की कोशिश की है स्टेयर्स के थ्रू, बट वो इतना प्रैक्टिकल नहीं लगता। मैं बताता हूँ क्यों। जब मॉन्स्टर सोफिया और उसके साथ एक इंग्लिश लेडी क्लेयर को फॉलो करते करते स्टेयर्स के थ्रू गंडोला टावर पर आ जाता है, ब्लाइंड फोल्ड के साथ केबल कार के डोर में एंटर करती है by counting seconds, was just absurd. Rapids को ब्लाइंड फोल्डेड क्रॉस करना एक इम्पॉसिबल टास्क है, बट फिर भी वो स्टोरी के साथ लाइंड फील हुआ और देखने में उतना प्रैक्टिकल लगा जितना रियलिटी में है। But jumping and entering into टू केबल कार उतना प्रॉमिसिंग मुझे फील नहीं हुआ। बट बार्सिलोना का एंड एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रेज करता है। इसके एंड में हमने देखा बार्सिलोना सिटी के साइंटिस्ट्स और मिलिट्री ने एक मॉन्स्टर को कैद कर रखा है और उस पर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं क्योर की तलाश में। तो अगर बार्सिलोना आउटब्रेक के नाइन मंथ्स के बाद की स्टोरी है और ओरिजिनल पाँच साल बाद की, इसका मतलब ह्यूमैनिटी के पास ऑलरेडी एक चांस था उस पकड़े हुए मॉन्स्टर को यूज करके इनकी पावर्स और वीकनेसेस को स्टडी करके क्योर निकाल पाए। बट मैलरी के रिवर वाली टाइमलाइन तक इसका मतलब वो फेल हो चुके हैं या मॉन्स्टर के एक्सपेरिमेंट्स की फाइंडिंग्स भी सक्सेसफुल नहीं नहीं हुई। आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में बताओ। कंक्लूसिव पॉइंट ये है कि बार्सिलोना की एंडिंग भी वीक थी। तो ओवरऑल मैं कहूँ तो original Bird Box far far better थी in terms of story, casting, acting, suspense, cinematography and even background score. तो ये थी दोनों Bird Box की स्टोरी का comparison. Now let's talk about monster की पावर्स एंड ओरिजिन्स के बारे में। It's clearly seen कि मॉन्स्टर पावरफुल तो है, बट वो फिजिकली किसी को हर्ट नहीं कर सकता और ना ही डोर्स और विंडोज को क्रॉस करके घर के अंदर छिपे लोगों को हार्म कर सकता है। इवन बार्सिलोना के एंड में हमने देखा कि वो क्लेयर और सोफिया के पीछे जब जाता है उसे स्टेयर्स चढ़नी पड़ती हैं। ये इंटेंशनली मेकर्स ने दिखाया है या सच में मॉन्स्टर इतना पावरफुल नहीं है? मेरे अंदाजे से वो इतना पावरफुल नहीं है कि बिना स्टेयर्स चढ़े वो किसी हाइट पर जाके ह्यूमंस के थॉट्स को रीड कर पाए। इवन ओरिजिनल Bird Box में रैपिड्स क्रॉस करने के बाद मैलरी से जब उसकी बेटी जंगल में बिछड़ जाती है, हम देखते हैं कि क्रीचर मैलरी की आवाज में गर्ल को बोलता है ब्लाइंडफोल्ड उतारने को, और उसी टाइम उसकी अपीयरेंस से ये दिखता है कि गर्ल के बाल इलेक्ट्रिसिटी फील्ड के इफेक्ट जैसे हवा में उड़ने लगते हैं, which means कि क्रीचर इतना स्ट्रांग नहीं है कि वो इवन किड्स को भी फिजिकली हार्म कर पाए। वो सिर्फ माइंड रीड और मैनिपुलेट करके सुसाइड करने को उकसाता है। और नेक्स्ट पावर जो हम इन दोनों मूवीज से ऑब्जर्व करते हैं वो है ये, जब भी क्रीचर किसी ह्यूमन के आसपास है उस टाइम तेज हवा चलने लगती है। इवन बर्ड सेंस कर लेते हैं उसकी प्रेजेंस को और पत्ते भी जमीन से उड़ने लगते हैं। नॉर्मली नहीं बल्कि इस तरह से पत्ते उड़ते हैं जैसे कि वो ग्रेविटी के अगेंस्ट जाके उड़ रहे हों, और ह्यूमंस को ऐसा फील होता है कि उनके कोई आसपास है। यूजुअली मॉन्स्टर उस आवाज में बात करता है जिसकी वो बहुत केयर करता है या उसने रिसेंटली अपनी लाइफ से किसी को खोया हो। और मॉन्स्टर की अपीयरेंस कैसी है? वेल, ये भी अभी तक मिस्ट्री है, बट बार्सिलोना में हमने कुछ एलिमेंट्स देखे जहां सेबेस्टियन को मॉन्स्टर कुछ एंजल के जैसे दिखता है, जो हूबहू उसने अपनी बेटी को एक पेंडेंट गिफ्ट किया था उसकी सेफ्टी के लिए। बेसिकली मॉन्स्टर अपने हिसाब से ह्यूमंस को दिखाने की कोशिश करता है उनके माइंड की पावर के अकॉर्डिंग, और डिफरेंट ह्यूमंस को उसकी डिफरेंट फॉर्म देखने को मिलती है। और बार्सिलोना में ये भी देखा ह्यूमन ब्लाइंडफोल्ड उतारने के बाद खुद को मारने से पहले वो आसमान की तरफ देखते हैं, which means कि ऊपर कुछ ऐसा है जो उन्हें देख के सुंदर लगता है। I will still go with my gut कि वो एलियन स्पीशीज है जिन्होंने अपने स्पेसशिप को आकाश में पार्क कर रखा है, इसीलिए वो ऊपर देखते हैं and find that sight beautiful.
एक पॉइंट पर फर्स्ट Bird Box में हमने ये भी देखा कि ये क्रीचर्स ह्यूमंस को कम्प्लीटली अपने कंट्रोल करने से पहले कुछ ह्यूमंस इनकी पावर को रेजिस्ट भी कर सकते हैं। जैसे ओलिम्पिया के केस में उसने अपना बेबी मैलरी को दे दिया और टॉम के केस में टॉम उन कल्ट मेंबर्स को गन से शूट करता है। उस टाइम टॉम ब्लाइंड फोल्डेड था और उसे पता था कि ये ब्लाइंड फोल्ड अगर नहीं खोला तो ये कल्ट मेंबर्स मैलरी और किट्स तक पहुंच जाएंगे और वो रिस्क में हो सकते हैं सुसाइड के। उन्हें इसे बचाने के लिए टॉम अपना ब्लाइंड फोल्ड उतारता है और मॉन्स्टर उसे कंट्रोल करे उससे पहले ही वो उन मेंबर्स को शूट कर देता है और बाद में खुद को। मीनिंग ह्यूमंस के पास कुछ सेकंड्स की रेजिस्टेंस है उन मॉन्स्टर्स के फुल कंट्रोल में आने से पहले, जिसका रेलेवेंस हमें इस आउटब्रेक के क्योर के फॉर्म में भी दिख सकता है, जो बार्सिलोना की एंडिंग में दिखा भी। टिल now ये बींग्स कहाँ से आए हैं अभी भी अननोन है, बट अर्थ पर कहाँ से फैलने लगे उसका हमें डेफिनेटली पता है, जिसकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास फर्स्ट Bird Box से है। ये आउटब्रेक फैलना शुरू हुआ था फर्स्ट रशिया से, फिर ईस्टर्न यूरोप और आहिस्ता आहिस्ता पूरी अर्थ के बाकी कॉन्टिनेंट्स पर फैल गया विद फुल फोर्स सिवाय ओशियानिक रीजन्स के। और ना ही हमें इन मॉन्स्टर्स की हिस्ट्री के बारे में एक्सप्लिसिट इन्फॉर्मेशन है। बट बार्सिलोना में एक ह्यूमन जो मरने के वर्ज पर है वो सेबेस्टियन को बताता है कि these beings have travelled many light years and crossed many galaxies until reaching their final destination, meaning here on earth. Even मैंने सुना है कि netflix पर इस यूनिवर्स पर लिमिटेड सीरीज भी डेवलप हो रही है। I am not sure कि इसमें कितनी सच्चाई है, बट अगर इस यूनिवर्स पर कोई सीरीज या मूवी डेवलप हुई तो हमें डेफिनेटली इन मॉन्स्टर्स के बारे में और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जो मैं जरूर आपके लिए कवर करूंगा। अपोकलिप्स का ये कंसेप्ट मुझे इतना इंटरेस्टिंग लगता है कि मैं क्या ही बताऊं। अब खुद सोच के देखो, ड्यूरिंग कोविड लॉकडाउन में सिर्फ घर में बैठे बैठे हम इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके थे कि कुछ करने को नहीं था, बाहर खाने नहीं जा सकते थे, मूवीज ट्रेवल कुछ नहीं कर सकते थे। ये भी कुछ ऐसा जैसा ही है। बट इस यूनिवर्स में अगर आप आउटडोर्स गए और आपकी आंखों पर ब्लाइंड फोल्ड नहीं है तो आप मर भी सकते हो। कितना डरावना सा मंजर होगा। और ऐसा सा यूनिवर्स हमने the quiet place में भी देखा, बजाय उसमें इंसान देख तो सकता है पर कोई आवाज नहीं कर सकता, क्योंकि उसमें जो मॉन्स्टर्स हैं उनके पास एक्स्ट्रा सेंसिटिव हियरिंग की पावर है, जो छोटी सी आवाज भी कैच कर सकते हैं और सेकंड्स में आवाज के ओरिजिन के पास आकर इंसान को मार सकते हैं। और नेक्स्ट ऐसा ही अपोकलिप्टिक वर्ल्ड है द लास्ट ऑफ अस का, जो रिसेंटली एच बी ओ मैक्स पर रिलीज हुआ और सेम नाम की गेम की एडेप्टेशन है, जिसमें अर्थ एक फंगल आउटब्रेक से गुजर रही है और ह्यूमैनिटी इस आउटब्रेक को सर्वाइव कर रही है। अगर आपने ये नहीं देखा है तो जरूर आपका देखना बनता है। अभी तक इसका फर्स्ट सीजन ही अवेलेबल है। आपको इन तीनों में से कौन सा यूनिवर्स पसंद है, या अगर रियलिटी में कुछ ऐसा हो जाए तो आप किस यूनिवर्स में सर्वाइव करना पसंद करोगे? प्लीज कमेंट्स में बताओ। I would love to hear your options. तो ये था मेरा डिटेल में comparison between the two movies, और एज प्रॉमिस्ड अभी मैं आपको डिटेल्स देने वाला हूँ गिव अवे के बारे में। अगर आप लोग यहाँ पहुँच चुके हैं इसका मतलब आपने वीडियो को एंड तक देखा है, जिसके लिए thanks. गिव अवे ये है कि अगर आप इस वीडियो का टारगेट पूरा करते हो जो है 100 लाइक्स एंड कमेंट्स और 200 सब्सक्राइबर्स का काउंट, तो मैं आप में से किसी एक को आपकी ही पसंद की मूवी टिकट्स गिफ्ट करूंगा। आपको बस मूवी और सिटी की डिटेल्स देनी होगी रिजल्ट्स अनाउंस होने के बाद। रिजल्ट फेयर तरीके से होगा, जो मैं किसी कमेंट पिकर वेबसाइट से उन आए हुए कमेंट्स को रैंडमली पिक करने को कहूंगा और उसकी वीडियो आपके साथ शेयर भी करूंगा ताकि डिसीजन आपको फेयर लगे।
आप मुझे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें। आने वाले टाइम में मैं गिव अवेज को भी बढ़ा दूंगा और ऐसा ही कंटेंट आपके लिए लाता रहूंगा। Till then take care and do subscribe this channel and thanks for watching.